हेलो pyare doston, तो इस वीडियो में हम Prashnavali 7.2 का क्वेश्चन नंबर 5 से लेकर 8 तक सॉल्व करेंगे। इससे पहले मैंने क्वेश्चन नंबर 4 तक करा दिया है, वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो आपको चैनल पर मिल जाएगा या फिर एंड स्क्रीन में भी मिल जाएगा। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 5, इसमें हमसे बोला है वह अनुपात ज्ञात कीजिए जिसमें बिंदुओं ए एक माइनस पाँच और बी माइनस चार पाँच को मिलाने वाला रेखाखंड एक्स अक्ष से विभाजित होता है। इस विभाजन बिंदु के nirdesank भी ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को ध्यान से समझना। हमसे अनुपात ज्ञात करने के लिए बोला है और हमें दो बिंदु, एक तो ये दिया गया है ए एक माइनस पाँच और एक ये दिया गया है बी माइनस चार पाँच, इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड एक्स अक्ष से विभाजित होता है, ये हमसे बोला है। तो देखिए जैसे कि ये हमारा जो है ये क्या होता है वाई अक्ष, और ये क्या होता है हमारा एक्स अक्ष, और ये हमारा मूल बिंदु जीरो होता है। तो मान लेते हैं कि ये हमारा बिंदु है ए और यहाँ पर मान लेते हैं कि ये हमारा बिंदु है बी। तो ये जो दोनों बिंदु है ए और बी, इनको मिलाने वाला ये जो हमारा रेखाखंड है ये इस एक्स अक्ष से विभाजित हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस बिंदु पर। तो ये हमारा ए बी रेखाखंड किस अनुपात में विभाजित हो रहा है यही हमसे पूछा है। यानी कि ये देखिए ए बी जो ये रेखाखंड है ये एक्स अक्ष से इस बिंदु पर क्या हो रहा है, इस बिंदु पर हमारा विभाजित हो रहा है। तो हमें बताना है कि ये हमारा ए बी रेखाखंड किस अनुपात में विभाजित हो रहा है, और ये जो हमारा बिंदु है ना, इस बिंदु का हमें nirdesank भी बताना है। ये आप देख सकते हैं, इस विभाजन बिंदु का nirdesank भी ज्ञात कीजिए, यानी ये बिंदु का हमें nirdesank बताना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये जो बिंदु है जो कि विभाजन बिंदु है, इसका नाम हम P दे देंगे। इसका nirdesank पूछा है तो इसको हम x कॉमा जीरो मानेंगे। अब देखिए यहाँ पर x और जीरो क्यों मानेंगे, क्योंकि ये जो बिंदु है ये हमारा इस x अक्ष पर है। तो इस x अक्ष पर जब भी कोई बिंदु होता है तो उसका nirdesank में x का मान तो कुछ भी हो सकता है, इसीलिए यहाँ पर हमने x लिख दिया। लेकिन x अक्ष पर y का मान हमेशा जीरो होगा, क्योंकि y अक्ष पर ना ही ये तो बिंदु ऊपर है ना ही नीचे है, तो इसीलिए ये हमारा इसमें y का मान जीरो होगा। ठीक है, तो इसीलिए इस बिंदु का nirdesank x कॉमा जीरो मानेंगे। और ये जो बिंदु है ये इस ए बी रेखाखंड को किस अनुपात में विभाजित करता है ये भी हमसे पूछा है, तो ये हम मान लेंगे कि k अनुपात एक में विभाजित करता है, क्योंकि जब भी इस तरह का क्वेश्चन होता है जिसमें हमसे अनुपात पूछा जाता है तो हम अनुपात को हमेशा के अनुपात एक में मान लेते हैं। तो चलिए अब इसका सॉल्यूशन करते हैं। तो देखिए, जो अभी मैंने आपको समझाया है उसी को यहाँ पर हमने बना लिया है। ये हमारा ए बी रेखाखंड है, जिसको ये जो बिंदु P है ये हमने माना कि के अनुपात एक में विभाजित करता है, और इस बिंदु P का nirdesank हमने x, 0 माना। तो सबसे पहले इसको हम यहाँ पर लिखेंगे कि माना बिंदु P AB को के अनुपात एक में विभाजित करता है। ठीक है, अब हमें क्या बताना है, सबसे पहले ये जो हमारा अनुपात है ये हमें बताना है। तो कैसे बताएंगे हम, इसके लिए जो हमारा विभाजन सूत्र होता है वो हम लगाएंगे। तो देखिए, विभाजन सूत्र मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, ये हमारा विभाजन सूत्र होता है। x का मान निकालने का ये होता है और y का मान निकालने का ये होता है। ठीक है, तो हमारा x और y क्या होता है, x और y हमारा ये होता है, जो ये P बिंदु है ना, इसका nirdesank में ये होता है हमारा x और ये होता है y, और ये x1 होता है और ये y1 और ये होता है हमारा x2 और ये y2। ठीक है, तो अब इसमें देखिए, जो हमारा ये P बिंदु है इसके nirdesank में x का मान तो हमें पता नहीं है, लेकिन y का मान हमें पता है जीरो। तो इसीलिए इसमें हम क्या करेंगे कि जो हमारा ये y वाला विभाजन सूत्र है ना, ये हम लगाएंगे, इसका यूज करेंगे। ठीक है, y का जो y वाला फॉर्मूला है इसका यूज हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इसमें हमें y का मान पता है जीरो। आई होप आपको समझ में आ गया। तो इसीलिए यहां पर हम लिखेंगे y बराबर, ये फॉर्मूला होता है हमारा, क्या होता है, m one y two plus m two y one बटे m one plus m two. अब इसमें यहाँ पर y है तो y का मान हमारा जीरो है, तो इसकी जगह पे जीरो लिखेंगे बराबर m1। तो m1 क्या होता है, ये m1 और ये m2 होता है, जो ये अनुपात है, तो पहला वाला m1 दूसरा वाला m2। तो m1 k है, इसीलिए इसकी जगह पर k लिखेंगे, गुणा में y2, y2 देखिए पांच है, तो ये पांच प्लस में m2, m2 हमारा ये है यानी कि एक गुणा में y1, y1 माइनस पांच है, बटे में m1 प्लस m2 है, तो ये दोनों हमारा m1 और m2 है यानी कि k प्लस एक। अब आगे करेंगे तो ये बटे में k प्लस एक है यानी कि भाग में है, तो जब इसको इधर लेके जाएंगे तो जीरो के साथ ये गुणा में हो जाएगा, तो जीरो का जब इसमें गुणा होगा तो पूरा जीरो बन जाएगा।
और इधर k का पांच में गुणा करेंगे तो पांच के और एक का माइनस पांच में करेंगे तो माइनस पांच, ठीक है। अब इसके बाद इस पांच के को हम इधर लेके जाएंगे तो माइनस का पांच के हो जाएगा, बराबर में इधर माइनस बचा। अब इस माइनस से ये माइनस कट जाएगा, इस पांच को इधर लाएंगे तो इधर के बचेगा, ये पांच, ये पांच गुणा में है, इधर आके भाग में हो जाएगा, तो ये पांच से पांच कट जाएगा तो के का मान हमारा एक आ जाएगा, ठीक है। तो के का मान कितना आ गया, एक आ गया, यानी कि जो हमारा अनुपात है वो क्या हो जाएगा, हमने के अनुपात एक माना था तो के का मान हमारा एक आया है, इसीलिए एक अनुपात एक ये हमारा हो जाएगा आंसर, ठीक है। यानी कि जो m1 अनुपात m2 है तो इसका कितना आया है, m1 और m2 का अनुपात एक अनुपात एक आया है। तो ये हो गया अनुपात, यानी कि जो हमसे क्वेश्चन में सबसे पहले अनुपात पूछा था वो हमने यहाँ पर बता दिया। अब इसके बाद आगे हमसे ये जो P बिंदु है ना, इसका nirdesank भी पूछा था, तो इसके nirdesank में हमें y का मान तो पता है, सिर्फ इस x का मान हमें निकालना है, ठीक है। तो x का मान निकालने के लिए जो हमारा ये x वाला फॉर्मूला है, ये वाला, इसका यूज करेंगे अब हम। तो इसीलिए x बराबर क्या है हमारा, m1 गुणा x2 plus m2 x1 बटे में m1 प्लस m2। तो m1 कितना है, k है। अब ये k है तो यहाँ पर अब हमें k नहीं लेना, बल्कि देखिए हमारा अनुपात एक अनुपात एक आ गया, यानी k का मान कितना हो जाएगा, ये एक हो जाएगा। तो इसीलिए m1 हमारा एक लेंगे अब, ठीक है। फिर x2 है तो x2 देखिए माइनस चार, तो ये माइनस चार प्लस m2, m2 भी हमारा एक है, गुणा में x1, x1 ये भी एक है, बटे में m1 प्लस m2, तो ये हमारा m1 और m2 एक एक है, तो ये हमने लिख दिया। अब एक का माइनस चार में गुणा माइनस चार, एक का एक में गुणा एक, बटे में एक प्लस एक दो, तो ये हो जाएगा माइनस चार प्लस एक को सॉल्व करेंगे तो माइनस का तीन होगा, बटे में क्या है दो, ठीक है। तो ये हमारा x का मान माइनस तीन बटे दो आ गया। तो हमारा जो P बिंदु है इसका nirdesank देखिए x कॉमा जीरो माना था हमने, तो x का मान ये आया है माइनस तीन बटे दो और y का मान हमारा जीरो है। तो ये हो गया P बिंदु का nirdesank, यानी कि इस तरह से हमारा क्वेश्चन नंबर पांच कंप्लीट हो गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर छह, इसमें हमसे बोला गया है यदि बिंदु एक दो चार वाई एक्स छह और तीन पांच इसी क्रम में लेने पर एक समांतर चतुर्भुज के शीर्ष हो तो x और y ज्ञात कीजिए। तो इसमें देखिए ये जो हमें बिंदु दिए गए हैं ना, ये जो चारों बिंदु हमें दिया है, तो ये चारों बिंदु समांतर चतुर्भुज के शीर्ष हैं, ये हमें बोला गया है। तो इसमें ये जो x और y है इनका मान हमें ज्ञात करने के लिए बोला गया है।
तो देखिए इस क्वेश्चन का हमारा इस तरह से आकृति बनेगा, क्योंकि हमें क्वेश्चन में चार बिंदु दिए गए हैं जो कि ये आप देख सकते हैं, और हमें बोला है कि ये चारों बिंदु जो हैं वो समांतर चतुर्भुज के शीर्ष हैं, इसीलिए यहाँ पर हमने ये एक समांतर चतुर्भुज बनाया है जिसका नाम हमने ए बी सी डी दिया है, यानी कि ये जो चारों बिंदु हैं इनके नाम ए बी सी डी हमने दे दिया। अब हमें इस x और ये y का मान ज्ञात करने के लिए बोला गया है, तो ये हम कैसे कर सकते हैं? इसके लिए आपको समांतर चतुर्भुज का एक गुण पता होना चाहिए, एक प्रॉपर्टी, कि जो समांतर चतुर्भुज होता है तो इसके जो दोनों विकर्ण होते हैं वो एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। यानी कि ये जो हमारा विकर्ण है जिसका नाम है BD और ये जो विकर्ण है जिसका नाम है AC, ये एक दूसरे को समद्विभाजित करेंगे। यानी कि देखिए एक दूसरे को इस बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं, इस बिंदु का हम नाम दे देते हैं O नाम दे दिया हमने, तो इसीलिए यहां से लेकर यहां तक, यानी कि O से लेकर A तक ये इतना और O से C तक ये इतना, दोनों आपस में बराबर होंगे। ऐसे ही O से D तक ये इतना और O से B तक ये इतना, ये भी बराबर होंगे। ठीक है, मेरे कहने का मतलब है कि जो समांतर चतुर्भुज के विकर्ण होते हैं वो एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, इसीलिए ये इतना और ये इतना बराबर होगा और ऐसे ही ये इतना और ये इतना बराबर होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि जो ये हमारा बिंदु O है ये क्या होगा, ये इस AC का और इस BD का मध्य बिंदु होगा, क्योंकि मध्य बिंदु क्या करता है, किसी भी रेखाखंड पर जो मध्य बिंदु होता है वो उस रेखाखंड को दो बराबर हिस्सों में बांट देता है। तो अगर हमारा ये AC इस O बिंदु की वजह से दो बराबर हिस्सों में बट गया तो ये हमारा मध्य बिंदु हुआ, ऐसे ही इस BD के साथ भी। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर सबसे पहले हम लिखेंगे, तो ये हम लिखेंगे कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, अतः AC व BD के मध्य बिंदु के nirdesank बराबर होंगे। यानी कि AC और ये BD दोनों का मध्य बिंदु ये है, तो इसका nirdesank क्या होगा, बराबर, यानी कि एक ही होगा। तो इस बिंदु का nirdesank हम मान लेते हैं, इसको हम कैपिटल X और कैपिटल Y मान लेते हैं। ठीक है, क्योंकि स्मॉल x यहाँ पर और ये स्मॉल y पहले से ही है, इसीलिए हमने कैपिटल X और Y मान लिया। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे कि सबसे पहले ये हमें पता है कि जो ये बिंदु O है ना, ये मध्य बिंदु है AC का भी और BD का भी। तो सबसे पहले हम AC की बात करते हैं। तो AC का ये जो बिंदु O है ये हमारा मध्य बिंदु है, तो इसीलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम मध्य बिंदु वाला सूत्र अप्लाई करेंगे। मध्य बिंदु वाला कौन सा सूत्र होता है ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बता दिया था। तो सबसे पहले हम AC की बात कर रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर हम लिखेंगे AC के लिए।
तो AC के लिए ये हमारा जो O है ये क्या है, मध्य बिंदु है। तो इसीलिए इसमें ये जो x है ना, इसका मान हम कैसे निकालेंगे, x का मान निकालने के लिए जो हमारा मध्य बिंदु वाला सूत्र है वो लगा देंगे, जो कि होता है x1 plus x two upon two. ठीक है, ये बहुत ही इजी सूत्र है, तो इसीलिए हम इसका यूज कर रहे हैं। इसका यूज हम तभी कर सकते हैं जब जो हमारा बिंदु हो वो बीच में हो बिल्कुल, यानी कि मध्य बिंदु हो। तो ये मध्य बिंदु है AC का। अब देखिए x1 और x2 क्या होगा, ये x1 और ये हमारा x2 हो जाएगा, क्योंकि हम AC की बात कर रहे हैं इसीलिए ये x1 और ये x2 हो जाएगा। तो x1 एक है, इसीलिए हम x1 की जगह पर एक लिखेंगे प्लस x2, x2 हमारा क्या है, x है, तो ये x बटे में क्या है, दो। अब ये आगे नहीं होगा इसीलिए इसको हम यहीं पर छोड़ देंगे। अब इस y का मान निकालेंगे तो y बराबर क्या होता है हमारा मध्य बिंदु वाला सूत्र y के लिए, ये होता है y1 plus y two बटे दो। तो देखिए ये हो जाएगा y1 और ये y2, तो y1 है दो, तो y1 की जगह पे दो प्लस y2, y2 है छः, तो ये छः बटे में दो। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा आठ बटे दो, यानी कि ये हमारा आ जाएगा चार। तो y का मान कितना आ गया, चार। तो इसीलिए अब हम क्या कह सकते हैं, यहाँ पर आगे लिखेंगे कि जो हमारा ये nirdesank है O बिंदु का x कॉमा y, तो x और y इसका कितना आ जाएगा nirdesank, x का मान देखिए ये आया है एक प्लस x बटे दो, तो इस x की जगह पर एक प्लस x बटे दो लिखेंगे और y, y का मान देखिए चार है तो ये चार। तो ये आया है हमारा x और y का nirdesank. अब ये तो हमने AC के लिए इस मध्य बिंदु को लिया है, अब इस BD के लिए इस मध्य बिंदु को हम लेंगे, तो इसीलिए आगे यहाँ पर अब हम लिखेंगे BD के लिए। ठीक है, अब जो भी कर रहे हैं हम वो इस BD विकर्ण के लिए कर रहे हैं। तो देखिए इसमें हमारा ये BD का भी O क्या है, मध्य बिंदु है, तो इसमें अब इस x का मान हम निकालेंगे, तो इसमें भी हम जो मध्य बिंदु वाला सूत्र है वही लगाएंगे, x1 plus x two बटे टू। तो अब हम ये BD ले रहे हैं इसीलिए ये हो जाएगा x1 और ये x2 हो जाएगा, तो x1 चार है तो ये चार प्लस x2 तीन है बटे दो, तो ये हो जाएगा सात बटे दो। अब हम y का मान निकालेंगे, यानी कि ये y, तो इसका सूत्र हो जाएगा y1 प्लस y two बटे दो, तो y1 ये हो जाएगा और y2 ये, यानी कि y प्लस वाई टू हमारा ये है यानी कि पाँच बटे दो, तो y प्लस पाँच बटे दो ये हमारा आ गया y का मान। यानी कि अब हमारा इस BD के लिए ये जो O बिंदु का nirdesank है जिसको हमने x कॉमा वाई माना है, तो ये हमारा कितना आएगा, x कॉमा वाई, ये आ जाएगा हमारा x का मान आया है सात बटे दो और y का मान ये आया है y प्लस पाँच बटे दो। तो देखिए अब इसको ध्यान से समझना, हमने ये जो AC है इसके लिए ये जो मध्य बिंदु है O, इसका nirdesank निकाला तो ये आया है, और ये जो BD है इसके लिए इस O बिंदु का nirdesank निकाला तो ये आया है। अब हमें जैसे कि पता है कि जो ये O बिंदु है ये हमारा इस AC का भी और BD का भी दोनों का ही ये मध्य बिंदु है, इसीलिए ये जो nirdesank और ये जो nirdesank आया है दोनों हमारा क्या होगा, बराबर होगा, क्योंकि ये एक ही बिंदु है, ठीक है। और इसके दो अलग-अलग यहाँ पर nirdesank हमने लिखे हैं, ये आप देख सकते हैं। तो ये दोनों अलग थोड़ी ना हो सकते हैं क्योंकि ये दोनों एक ही बिंदु के nirdesank हैं, तो ये दोनों हमारे बराबर ही होंगे, ठीक है। तो इसीलिए आगे हम क्या करेंगे कि ये और ये दोनों की हम तुलना कर देंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे आगे कि तुलना करने पर, तुलना करने पर क्या होगा हमारा, देखिए इस वाले में x का मान ये आया है जो कि एक प्लस एक्स बटे दो है, तो इसको हम लिखेंगे एक प्लस एक्स बटे दो और इसके बराबर में हम इसमें देखिए x का मान क्या है सात बटे दो, तो बराबर में सात बटे दो लिखेंगे। तथा इसमें देखिए y का मान क्या है चार, तो ये चार बराबर में इसमें देखिए y का मान क्या है y प्लस पाँच बटे दो, तो y प्लस पाँच बटे दो लिख देंगे। अब इसको सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले ये दो इधर जाएगा, इधर एक प्लस एक्स बचेगा, ये सात बटे दो, ये दो इधर जाके गुणा में हो गया, दो से दो कट गया, तो इस एक को अब इधर ले जाएंगे, इधर x बचा, ये सात, एक इधर जाके माइनस, तो x हमारा सात में से एक छह आ गया, ठीक है। अब ऐसे ही इसमें देखिए दो इधर जाएगा तो इस चार के साथ ये दो गुणा हो जाएगा तो आठ बन जाएगा, इधर बचा y प्लस पाँच, तो अब इस पांच को इधर लाएंगे तो आठ माइनस में पांच हो जाएगा, इधर y बचा, तो इसमें से इसको घटाएंगे तीन आएगा y का मान, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं y बराबर तीन, तो x हमारा छह आ गया, y कितना आ गया तीन, तो यही हमारा हो गया आंसर। हमसे x और y का मान पूछा गया था तो ये हमारा आ गया।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर सात, इसमें बोला है बिंदु ए के nirdesank ज्ञात कीजिए जहां ए बी एक वृत्त का व्यास है जिसका केंद्र दो माइनस तीन है तथा बी के nirdesank एक चार है। तो इसमें हमसे ए का nirdesank ज्ञात करने के लिए बोला गया है और जो ए बी है वो वृत्त का व्यास बोला गया है जिसका केंद्र हमें ये दिया है और बी के nirdesank ये दिया गया है। तो देखिए इस क्वेश्चन के लिए हमारे इस तरह से आकृति बनेगी, क्योंकि हमसे क्वेश्चन में बोला है कि जो ए बी है, ये हमारा ए बी, ये वृत्त का व्यास है। तो ये हमने सबसे पहले वृत्त खींचा और ये हमारा जो है ये केंद्र हो जाएगा। तो व्यास जो होता है वो केंद्र से जाता है, तो ये ए बी हमारा व्यास है, इसीलिए इस केंद्र से होते हुए ये गया है। ठीक है, अब हमें बोला है कि केंद्र जो है वो दो माइनस तीन है, तो ये हमारा केंद्र है, इसीलिए इसका nirdesank दो माइनस तीन हमने लिख दिया। इस केंद्र को इसका नाम हम ओ दे देते हैं। ठीक है, और जो बी है उसका nirdesank एक चार दिया है, तो इस बी बिंदु का nirdesank ये रहा एक कॉमा चार। तो हमसे इस ए का nirdesank पूछा गया है, तो हम क्या करेंगे, हमें इस ए बिंदु का nirdesank नहीं पता, इसको हम एक्स वन और वाई वन मान लेंगे। और ये हमारा क्या होता है, ये x और ये y होता है। ये, ये अगर x one Y one है तो ये हो जाएगा एक्स टू वाई टू। ठीक है, तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिखेंगे कि जो हमारा ये O है ये क्या है, इस ए बी का मध्य बिंदु होगा, क्योंकि ये बिल्कुल ये क्या है, केंद्र है। तो जो केंद्र होता है हमारा वृत्त का वो बिल्कुल बीच में होता है, तो इसीलिए ये केंद्र इस ए बी के लिए मध्य बिंदु हो जाएगा, क्योंकि ये बिल्कुल बीच में है। तो इसी को हम सबसे पहले यहां लिखेंगे कि ओ ए बी का मध्य बिंदु है। ठीक है, अब देखिए ये अगर हमारा मध्य बिंदु है तो इसमें हम मध्य बिंदु वाला सूत्र लगा देंगे। तो इसीलिए यहाँ पर सबसे पहले x बराबर मध्य बिंदु वाला सूत्र क्या होता है, x बराबर में x1 plus x to बटे दो। तो x1, x1 हमारा x1 ही है, तो इसीलिए यहाँ पर x1 ही लिखेंगे, प्लस x2, x2 हमारा एक है तो इसकी जगह पर एक बटे में क्या है दो, और यहाँ पर x है तो देखिए x का मान कितना है दो, तो इस x की जगह पर दो लिखेंगे। अब ये दो इधर जाके इस दो के साथ गुणा हो जाएगा, तो ये दो हमारा इसके साथ गुणा होके चार बनेगा। इधर बच गया एक्स वन प्लस एक। अब इस एक को इधर ले जाएंगे तो इस चार में से ये एक घट जाएगा तो तीन बचेगा और इधर एक्स वन, तो हमारा एक्स वन कितना आ गया तीन। अब हम निकालेंगे इस वाई वन का मान, तो इसके लिए क्या करेंगे अब हम कि जो हमारा y वाला मध्य बिंदु सूत्र होता है वो लगाएंगे। तो y बराबर y one plus y two बटे दो होता है। तो y है, y का मान देखिए माइनस तीन है, तो यहाँ पर माइनस तीन बराबर y one, y one हमारा यही है y one, इसको एज इट इज लिखा, plus y two, y two चार है और बटे में क्या है दो, ये दो इधर ले जाएंगे तो गुणा हो जाएगा इसके साथ माइनस तीन के साथ, तो माइनस छह हो जाएगा। इधर बच गया वाई वन प्लस चार, इस चार को इधर लाएंगे तो ये माइनस छह, ये इधर आके माइनस चार हो जाएगा, इधर वाई वन बचा, माइनस छह माइनस चार माइनस का दस हो जाएगा वाई वन, यानी कि वाई वन का मान माइनस दस आ गया। तो जो ये ए बिंदु है इसका nirdesank हमने एक्स वन वाई वन माना था, तो एक्स वन हमारा तीन आया, तो इस एक्स वन की जगह पे तीन और वाई वन माइनस दस है तो वाई वन की जगह माइनस दस लिख देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा ए बिंदु का निर्देशांक। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ, इसमें बोला गया है यदि ए और बी क्रमशः माइनस दो माइनस दो और दो माइनस चार हो तो बिंदु P के निर्देशांक ज्ञात कीजिए ताकि ए पी बराबर तीन बटे सात ए बी हो और P रेखाखंड ए बी पर स्थित हो। तो देखिए इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे हम। हमें A और B जो है ये हमें दिए गए हैं माइनस दो माइनस दो और दो माइनस चार, यानी A का निर्देशांक ये रहा, B बिंदु का ये रहा। तो P बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करने के लिए बोला गया है ताकि हमें ये कंडीशन दिया है कि AP बराबर तीन बटे सात ए बी होना चाहिए और जो P बिंदु है ना वो AB पर स्थित है, ये हमें बोला है। तो देखिए ये रहा हमारा बिंदु A जिसका निर्देशांक ये दिया गया है और ये रहा बिंदु B जिसका निर्देशांक हमें ये दिया गया है और हमसे बोला गया है कि जो P बिंदु है वो रेखाखंड AB पर स्थित है, तो इसीलिए हमने ये जो P बिंदु है इसको इस रेखाखंड AB पर यहाँ पर हमने बना दिया। ठीक है, तो हमें इस P बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करने के लिए बोला गया है और जो हमें कंडीशन दिया है वो हमारा ये कंडीशन है कि AP बराबर तीन बटे सात ए बी हो। ठीक है, अब इसको ध्यान से समझना, ये हमारा AP इसको हमने उतार दिया, AB इधर इसके साथ गुणा में है, इधर आके भाग में हो जाएगा, इधर हमारा क्या बचा तीन बटे सात। तो अब AP बराबर तीन और AB बराबर सात है, यानी कि ये जो पूरा A से B तक है ना, ये पूरा ये हमें सात दिया है और AP यानी कि A से लेकर P तक ये जो इतना है ये हमारा तीन है। तो अगर मैं आपसे ये पूछूं कि ये P से B तक इतना कितना हो जाएगा, देखिए ये पूरा AB ये हमारा सात है जिसमें से इतना हमारा तीन है, तो ये इतना क्या चार नहीं बचेगा, तो चार ही बचेगा। तो तीन और ये अनुपात चार ये हमारा हो जाएगा, इस जो P बिंदु है वो AB को तीन अनुपात चार में विभाजित कर रहा है। ठीक है, I hope आपको ये समझ में आ गया कैसे हुआ है, मैंने आपको यहाँ पर डिटेल में समझा दिया। तो P बिंदु AB को किस अनुपात में विभाजित करता है, तीन अनुपात चार में। अब इस P बिंदु का निर्देशांक पूछा है तो इसका निर्देशांक हम x, y मान लेंगे। तो अब चलिए इसका सॉल्यूशन करते हैं। हमने P बिंदु का निर्देशांक x, y माना है, तो इसको सबसे पहले यहाँ पर हम लिखेंगे माना बिंदु P के nirdesank. तो बिंदु P के nirdesank हमने क्या माना है, P X Y, यहां पर आप देख सकते हैं। ठीक है, अब हम इसमें क्या करेंगे कि जो हमारा विभाजन सूत्र होता है सेक्शन फॉर्मूला, वो अप्लाई कर देंगे। तो सबसे पहले x बराबर में क्या होता है विभाजन सूत्र, m one x two plus m two x one बटे m one plus m two. तो यहां पर m one, m one हमारा ये हो जाएगा और m two ये, तो m one तीन है गुणा x two, ये x one y one और ये x two y two है। तो x two हमारा दो है तो यहाँ पर दो आ जाएगा, plus m two, m two चार है तो ये चार और x one minus दो है, बटे में m one plus m two तो तीन और चार है यानी तीन प्लस चार। तो यहां से हमारा तीन और दो का गुणा छह, चार माइनस दो का गुणा माइनस का आठ बटे तीन प्लस चार सात। तो ये हो जाएगा छह में से आठ माइनस करेंगे तो माइनस दो आएगा और नीचे सात। ठीक है, अब इसी तरह से जो y वाला सेक्शन फॉर्मूला होता है विभाजन सूत्र वो लिखेंगे। तो m1 y2 plus m2 y1 बटे m1 plus m2। तो अब देखिए m1 हमारा तीन है, y2, y2 minus चार है, प्लस m2 चार है और y1 minus दो है, बटे m1 और m2 ये हमारा है तीन और चार। तो तीन और माइनस चार का गुणा माइनस बारह, चार और माइनस दो का गुणा माइनस आठ बटे तीन प्लस चार सात। तो ये हो जाएगा माइनस बारह माइनस आठ माइनस का बीस बटे में सात। तो माइनस बीस बटे सात ये हमारा आ गया। अब x का मान ये रहा, y का मान ये रहा, तो हमसे P बिंदु का nirdesank पूछा है, तो ये हमने P बिंदु का nirdesank x y माना, तो x का मान हमारा माइनस दो बटे सात आया और इस y का मान ये आया है माइनस बीस बटे सात। तो यही हो जाएगा हमारा आंसर। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर आठ कंप्लीट होता है। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। क्वेश्चन नंबर नौ और दस रह गया जिसको हम अगली वीडियो में कर रहे होंगे। तो इस वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।